दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों में। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। ये पहली बड़ी खबर, हल्द्वानी में अवैध मदरसे वाली जगह पर बनेगा पुलिस स्टेशन, मुख्यमंत्री धामी ने कर दिया ऐलान। दरअसल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हल्द्वानी घटना की निंदा करते हुए कहा कि बनफूलपुरा में जिस जमीन को अतिक्रमण से मुक्त कराया गया है उस स्थान पर जल्द ही पुलिस थाने का निर्माण किया जाएगा। मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि उपद्रवियों और दंगाइयों के लिए हमारी सरकार का यह स्पष्ट संदेश है कि देवभूमि में शांति से खिलवाड़ करने वाले किसी भी व्यक्ति को छोड़ा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि ऐसे उपद्रवियों के लिए उत्तराखंड में कोई भी स्थान नहीं है। अगली बड़ी खबर, किसानों के दिल्ली कूच को लेकर बॉर्डर पर जबरदस्त घेराबंदी, आने जाने वाले यात्रियों पर पुलिस की पैनी नजर। दरअसल दिल्ली में अगले एक महीने के लिए धारा 144 लागू कर दी गई है। बॉर्डर पर नुकीले कील वाले बैरिकेड्स लगाए गए हैं। नियमों की अनदेखी करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आज किसानों के प्रस्तावित दिल्ली चलो मार्च को देखते हुए देश की राजधानी दिल्ली में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। यहां पर ट्रैफिक पाबंदी भी लागू कर दी गई है। वाहनों को शहर में एंट्री से रोकने के लिए दिल्ली की सीमाओं पर नुकीले अवरोधक लगाकर किलेबंदी कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण के इस्तीफे पर Congress पार्टी ने दी पहली प्रतिक्रिया। दरअसल अशोक चव्हाण ने Congress पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इसके बाद पार्टी की तरफ से पहला बयान सामने आया है। Congress पार्टी के विधायक पृथ्वीराज चव्हाण का कहना है कि हमारे वरिष्ठ सहयोगी अशोक चव्हाण ने पार्टी और विधायक पद से इस्तीफा दे दिया है। ये एक दुखद निर्णय है। उन्होंने कहा कि इस बात की चर्चा काफी समय से हो रही थी, हमने नहीं सोचा था कि वो ये फैसला लेंगे। अगली बड़ी खबर, किसान आंदोलन को लेकर गुरुग्राम पुलिस अलर्ट, बंद की गई इंटरनेट सेवाएं। दरअसल किसान आंदोलन को देखते हुए गुरुग्राम पुलिस अलर्ट है और गुरुग्राम में पुलिस कर्मियों की तैनाती की गई है। इसके साथ ही हरियाणा के कई जिलों में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं। गुरुग्राम के डीसी निशांत कुमार यादव का कहना है कि गुरुग्राम में इस आंदोलन का कोई असर नजर नहीं आ रहा। डीसी निशांत यादव का यह भी कहना है कि गुरुग्राम में तमाम बॉर्डर पर पूरे तरीके से सतर्कता बरती जा रही है, लेकिन गुरुग्राम में किसी भी तरीके से इस आंदोलन में किसानों का कोई प्रभाव नजर नहीं आ रहा। अगली बड़ी खबर, इंडिया गठबंधन और Akhilesh yadav को लगा जोरदार झटका। जयंत चौधरी ने आधिकारिक तौर पर NDA में शामिल होने का कर दिया ऐलान। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 से पहले राष्ट्रीय लोकदल यानी rjd अध्यक्ष जयंत चौधरी ने NDA में शामिल होने का आधिकारिक रूप से ऐलान कर दिया है। रालोद प्रमुख जयंत चौधरी ने NDA में जाने के सवाल पर अपना रुख साफ कर दिया है। जयंत चौधरी ने कहा कि मैंने अपने सारे विधायकों से बात कर ली है, हमें अल्प समय में फैसला लेना पड़ा, परिस्थितियां ऐसी थी कि NDA के साथ जाने का फैसला लिया है। वहीं जयंत चौधरी ने कहा कि हमारे सभी विधायक और कार्यकर्ता हमारे साथ हैं। आपको बता दें कि जयंत चौधरी ने अब आधिकारिक तौर पर NDA में शामिल होने का ऐलान कर दिया है। अगली बड़ी खबर, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नहीं मिली राहत, तीन दिनों के लिए बढ़ाई गई ईडी की हिरासत। दरअसल झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कोर्ट ने तीन दिनों की ईडी हिरासत में भेज दिया है। उधर झारखंड हाईकोर्ट में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किए जाने को लेकर चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए वक्त देने की अपील की गई है। ईडी की इस मांग को अदालत ने मान लिया है। अब कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई और फाइनल डिस्पोजल के लिए 27 फरवरी की तारीख मुकर्रर की है। अगली बड़ी खबर, अब मध्य प्रदेश की सड़कों पर फिर से लौटेगी पिंक बस, मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कर दिया बड़ा ऐलान। दरअसल मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव के पहले एक बार फिर से सरकार ने प्रदेश में पिंक बस चलाने का ऐलान कर दिया है। पिंक बस महिलाओं के लिए काफी सुविधाजनक मानी जाती है। पिंक बस में चालक और परिचालक दोनों ही महिलाएं होती हैं। इसके अलावा इसमें दिव्यांग और वरिष्ठ नागरिकों के बैठने की सीटें भी आरक्षित होती हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने ऐलान किया है कि मध्य प्रदेश की सभी सोलह नगर निगम के अलावा अन्य बड़े शहरों में भी पिंक बस चलाई जाएंगी। अगली बड़ी खबर, फ्लोर टेस्ट में नीतीश कुमार की हो गई बड़ी जीत, पक्ष में पड़े एक सौ उनतीस वोट, rjd के तीन विधायकों ने कर दिया बड़ा खेल। दरअसल नीतीश कुमार ने विश्वास मत हासिल कर लिया है। प्रस्ताव के पक्ष में एक सौ उनतीस वोट पड़े, वहीं विपक्ष ने वोटिंग के दौरान वॉकआउट कर दिया। ऐसे में विपक्ष में शून्य वोट पड़े। विश्वास मत पर वोटिंग के नतीजे rjd, Congress और लेफ्ट गठबंधन के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। दरअसल आनंद मोहन के बेटे और rjd विधायक चेतन आनंद, नीलम देवी और प्रहलाद यादव वोटिंग से पहले ही सत्ता पक्ष के खेमे में जाकर बैठ गए। इसी से यह साफ हो गया कि नीतीश कुमार आसानी से बहुमत हासिल कर लेंगे। वोटिंग से पहले बिहार में नीतीश कुमार की सरकार को लेकर तमाम तरीके की अटकलें लगाई जा रही थीं। rjd ने दावा किया था कि बड़ा खेला होगा, लेकिन rjd के ही तीन विधायकों के टूटने से पूरा खेल पलट गया। अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र Congress में पड़ गई बड़ी फूट, अशोक चव्हाण के बाद अब Congress के बारह विधायक और दे सकते हैं इस्तीफा। दरअसल अशोक चव्हाण ने Congress से इस्तीफा दे दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक अशोक चव्हाण समेत Congress के कुछ बड़े नेता bjp के संपर्क में हैं। bjp नेताओं ने कुछ Congress विधायकों से बातचीत भी शुरू कर दी है। महाराष्ट्र Congress के अंदर bjp बड़ी फूट को अंजाम देने की तैयारी में है। बताया जा रहा है कि अशोक चव्हाण के बाद अब Congress के लगभग दस से बारह विधायक और इस्तीफा दे सकते हैं। अगली बड़ी खबर, Congress से इस्तीफे के बाद अशोक चव्हाण ने दी पहली प्रतिक्रिया, बोले दो दिन के बाद लूंगा बड़ा फैसला। दरअसल महाराष्ट्र में Congress से इस्तीफा देने के बाद अशोक चव्हाण का पहला बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि आज मैंने विधायक पद और Congress की वर्किंग कमेटी और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि मैंने आज Congress पार्टी से अपने पूरे तरीके से संबंध खत्म कर दिए हैं। मैंने अभी तक किसी भी पार्टी में शामिल होने का कोई फैसला नहीं लिया है। उन्होंने कहा कि इस पर मैं दो दिन बाद फैसला लूंगा। अगली बड़ी खबर है, स्मृति ईरानी ने Mamta banarji पर बोला जबरदस्त हमला, बोली आखिर बंगाल में कब तक चढ़ेगी हिंदुओं की बलि। दरअसल पश्चिम बंगाल के उत्तर चौबीस परगना जिले के संदेश खाली में जारी तनावपूर्ण माहौल को लेकर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने राज्य की मुख्यमंत्री Mamta banarji पर निशाना साधा है। bjp नेता स्मृति ईरानी ने पूछा कि आखिर कब तक हिंदुओं की बलि बंगाल में चढ़ती रहेगी। स्मृति ईरानी ने कहा कि मुख्यमंत्री Mamta banarji हिंदुओं के नरसंहार के लिए जानी जाती हैं। स्मृति ईरानी ने कहा कि महिलाओं ने बताया है कि टीएमसी के लोग अधिकतर हिंदू परिवार की महिलाओं को टारगेट करते हैं। उन्होंने कहा कि बंगाल की महिलाओं ने उन्हें वीडियो भेजकर बांग्ला भाषा में बताया कि किस तरीके से उन्हें टीएमसी के लोग उठाकर ले जाते हैं और जब तक मर्जी आती है तब तक जबरदस्ती करते हैं। उन्होंने कहा कि आखिर कब तक हिंदुओं की बलि बंगाल में चढ़ती रहेगी।
अगली बड़ी खबर, किसान आंदोलन को लेकर नोएडा पुलिस अलर्ट, चिल्ला डीएनडी बॉर्डर पर सीसीटीवी से रहेगी नजर। दरअसल किसान आंदोलन को देखते हुए नोएडा पुलिस अलर्ट है और नोएडा में 500 ट्रैफिक पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। इसके साथ ही चिल्ला बॉर्डर और डीएनडी बॉर्डर पर सीसीटीवी से निगरानी की जा रही है और दिल्ली पुलिस के साथ में समन्वय स्थापित किया गया है। किसानों के आंदोलन को देखते हुए नोएडा पुलिस और पीएसी को तैनात किया गया है। दिल्ली जाने वाले लोगों से मेट्रो का प्रयोग करने की अपील की गई है। वहीं कमर्शियल वाहनों पर प्रतिबंध रहेगा और दिल्ली जाने वाले कमर्शियल वाहनों पर रोक रहेगी। अगली बड़ी खबर है, फारूक अब्दुल्ला को ईडी ने भेजा समन, जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन घोटाले में होगी पूछताछ। दरअसल जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला को ईडी ने कथित जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए समन भेजा है। आरोप पत्र में कहा गया है कि फारूक अब्दुल्ला ने अध्यक्ष रहने के दौरान जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के पदाधिकारियों और दूसरे लोगों के खेल के विकास के नाम पर मिले फंड को डाइवर्ट करा, उसका निजी फायदे के लिए इस्तेमाल किया। इस फंड को कई प्राइवेट बैंक अकाउंट और करीबियों को भेजा गया और बाद में फंड का आपस में बंदरबांट कर लिया गया। आपको बता दें कि इस मामले में ईडी आज फारूक अब्दुल्ला से पूछताछ करेगी। अगली बड़ी खबर, हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी पर हाई कोर्ट में हुई सुनवाई। कपिल सिब्बल ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की जांच पर खड़े कर दिए सवाल। दरअसल झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के केस में सोमवार को हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता हेमंत सोरेन के वकील कपिल सिब्बल ने झारखंड हाई कोर्ट में दलील देते हुए कहा कि उनको प्रवर्तन निदेशालय ने एक भूखंड के स्वामित्व से जुड़े कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया था, लेकिन जांच एजेंसी ईडी अब उस मूल मामले के बजाय दूसरे मामलों की जांच कर रही है। अगली बड़ी खबर, नेशनल कॉन्फ्रेंस की वरिष्ठ नेता शहनाज गनई bjp में हुई शामिल, कहा pm Modi के काम ने किया प्रभावित। दरअसल जम्मू कश्मीर विधान परिषद के पूर्व सदस्य और नेशनल कॉन्फ्रेंस की वरिष्ठ नेता डॉक्टर शहनाज गनई bjp में शामिल हो गई हैं। उन्होंने शनिवार को नेशनल कॉन्फ्रेंस से इस्तीफा दिया था। इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज मुझे bjp के परिवार में शामिल होने का मौका मिला है, इसके लिए मैं खुद को भाग्यशाली मानती हूं। उन्होंने कहा कि मोदी जी के नेतृत्व में पिछले दस सालों में सरकार के काम से प्रभावित होकर देश भर के लोग, खासकर जम्मू कश्मीर की जनता bjp से जुड़ने के लिए उत्सुक है। अगली बड़ी खबर, चुनावी मैदान में उतरने से पहले ही तितर बितर हुआ विपक्ष, अब तक कई सहयोगी दे चुके हैं इंडिया गठबंधन को झटका। दरअसल विपक्षी दलों का NDA गठबंधन आपसी कलह से जूझ रहा है। अब तक कई बड़ी पार्टियां अकेले ही चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं, तो वहीं कई बड़े नेता इस गठबंधन के साथ साथ अपनी पार्टी भी छोड़ चुके हैं। इंडिया गठबंधन के लिए सबसे बड़ा झटका बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का गठबंधन से अलग होना है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में Mamta banarji और दिल्ली पंजाब में Aam aadmi party भी अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी है। ऐसे में अगर Akhilesh yadav ने भी अकेले चुनाव लड़ने की बात कह दी तो इंडिया गठबंधन सिर्फ नाम का ही गठबंधन रह जाएगा और NDA को चुनौती देना बेहद मुश्किल हो जाएगा।
अगली बड़ी खबर, साठ हजार पुलिसकर्मी और एक लाख टीचर्स की होगी भर्ती, mamta banarjee बोली हम तैयार, मगर bjp डालती है रुकावट। दरअसल पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banarjee ने bjp शासित केंद्र सरकार पर जमकर हमला किया। उन्होंने आरोप लगाया कि विपक्षी दल स्कूलों और पुलिस सहित विभिन्न विभागों में लगभग पांच लाख पदों पर भर्ती नहीं करने दे रहे हैं। mamta banarjee ने कहा कि हम राज्य में पांच लाख लोगों को नियुक्ति देना चाहते हैं, मगर सीपीआईएम और bjp इसमें रुकावट डाल रही है। आप इन नेताओं से कहें कि वे बाधाएं पैदा न करें, ऐसा करने से बेरोजगार युवाओं का भविष्य बर्बाद हो जाएगा। mamta banarjee ने कहा कि कोई भी कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकता है, ये तो उनका अधिकार है, मगर क्या उन्हें दया नहीं आती? पद खाली पड़े हैं और हम यहां पर लोगों की नियुक्ति करना चाहते हैं, लेकिन bjp और सीपीआईएम हमें भर्तियां करने नहीं दे रहे। अगली बड़ी खबर, अगले तीन दिन कई राज्यों में बारिश और शीतलहर, यूपी और बिहार में जमकर पड़ेंगे ओले। दरअसल मौसम विभाग ने आगामी चार दिनों को लेकर वेदर अपडेट जारी किया है। आईएमडी का कहना है कि बारह फरवरी को छत्तीसगढ़, उड़ीसा, विदर्भ और पूर्वी मध्य प्रदेश में ओलावृष्टि हुई है, तो वहीं तेरह से पंद्रह फरवरी के बीच उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल के पहाड़ी इलाकों में शीतलहर और हल्की बारिश की संभावना है। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में भारी ओलावृष्टि की कड़ी चेतावनी जारी की गई है। अगली बड़ी खबर, लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न दिए जाने पर Congress नेता जयराम रमेश ने बोला जबरदस्त हमला, बोले अडानी लिखना था, गलती से आडवाणी टाइप हो गया। दरअसल देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न मिलने पर Congress नेता जयराम रमेश ने तीखा हमला किया। उन्होंने कहा कि जब भारत रत्न की घोषणा होनी थी तो टाइपिस्ट से गलती हो गई, उसे अडानी टाइप करना था, लेकिन गलती से आडवाणी टाइप हो गया। जयराम रमेश ने कहा कि नीतीश कुमार और जयंत चौधरी के इंडिया गठबंधन से जाने के बाद भी कोई असर नहीं होगा। उनका कहना है कि इंडिया गठबंधन की ताकत बनी हुई है और हम जल्द ही सीट बंटवारे पर फैसला करेंगे। अगली बड़ी खबर, अशोक चव्हाण के बाद पूर्व एमएलसी ने भी छोड़ दी Congress, संजय निरुपम पर भी लग रहे कयास। दरअसल महाराष्ट्र में Congress को सोमवार को तगड़ा झटका लगा। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री व Congress के दिग्गज नेता अशोक चव्हाण ने हाथ का साथ छोड़ दिया। चव्हाण के Congress की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद अमरनाथ राजुरकर ने भी Congress पार्टी छोड़ दी। इस तरह एक दिन के भीतर महाराष्ट्र Congress को दोहरा झटका लगा है। अब सीनियर लीडर संजय निरुपम के भी Congress छोड़ने के कयास लग रहे हैं। दरअसल संजय निरुपम ने अशोक चव्हाण के Congress छोड़ने के फैसले का बचाव किया और इसके लिए पार्टी आलाकमान को जिम्मेदार ठहराया है। अगली बड़ी खबर, अशोक चव्हाण के Congress छोड़ने पर संजय राउत हैरान, बोले अब Congress भी टूट जाएगी। दरअसल शिवसेना यूबीटी नेता संजय राउत ने कहा कि हम अशोक चव्हाण के फैसले से हैरान हैं। संजय राउत ने कहा कि अशोक चव्हाण अब भाजपा के सदस्य हो चुके हैं, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा, कल तक वो हमारे साथ थे, हर मुद्दे पर बात कर रहे थे, अब चले गए। हालांकि अशोक चव्हाण ने bjp ज्वाइन करने की बात पर कोई भी जवाब नहीं दिया है। उनका कहना है कि अगले एक से दो दिन में फैसला ले लेंगे। यही नहीं, संजय राउत ने यहां तक चिंता जताई है कि अब Congress पार्टी भी टूट जाएगी। अगली बड़ी खबर, पीएम nerendra modi ने बांटे एक लाख सरकारी नौकरियों के नियुक्ति पत्र, बोले अब नहीं होता भर्ती में रिश्वत का खेल। दरअसल रोजगार मेले के अंतर्गत प्रधानमंत्री nerendra modi ने सोमवार को एक लाख युवाओं को सरकारी नौकरी के नियुक्ति पत्र बांटे। लोकसभा चुनाव से पहले ये आखिरी रोजगार मेला था। pm Modi ने कहा कि यूपीए के दौर में नौकरी के लिए विज्ञापन जारी होने से लेकर नियुक्ति पत्र देने तक बहुत लंबा समय लग जाता था तथा इसका फायदा उठाकर रिश्वत का खेल भी जमकर होता था। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमने भारत सरकार में भर्ती की प्रक्रिया को अब पूरे तरीके से पारदर्शी बना दिया है। इतना ही नहीं, सरकार का बहुत जोर है कि भर्ती प्रक्रिया एक तय समय के भीतर पूरी कर ली जाए। इससे हर युवा को अपनी योग्यता साबित करने का समान अवसर मिलने लगा है। उन्होंने कहा कि आज प्रत्येक युवा का मानना है कि वे कड़ी मेहनत और कौशल की बदौलत नौकरी हासिल कर सकते हैं। वर्तमान सरकार ने पिछले दस वर्षों में पिछली सरकारों की तुलना में एक पॉइंट पांच गुना अधिक युवाओं को नौकरी दी है। अगली बड़ी खबर, ट्रैक्टर ट्रॉलियों में लदा राशन दिल्ली की ओर निकल पड़े किसान, चंडीगढ़ हाईवे भी सील। दरअसल पंजाब के किसान संगठन दिल्ली कूच के लिए निकल पड़े हैं। अमृतसर के ब्यास से बड़ी संख्या में किसान ट्रैक्टर ट्रॉलियां लेकर हरियाणा की तरफ निकल गए हैं। यहां से किसान फतेहगढ़ साहिब के लिए रवाना हुए हैं। ट्रैक्टर ट्रॉलियों में राशन भी लदा है। किसानों के इस कूच को देखते हुए अंबाला प्रशासन ने मोहाली रोड पर दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे को सील कर दिया है। यहां पर बैरिकेडिंग भी लगा दिए गए हैं। इस बीच भारतीय किसान यूनियन उग्राहम गुट के नेता जोगिंदर सिंह उग्राहम ने सोलह फरवरी को भारत बंद का ऐलान कर दिया है। उन्होंने सभी किसान संगठनों व कारोबारियों से इसे सफल बनाने की भी अपील की है। अगली बड़ी खबर, जयंत चौधरी के पाला बदलने पर भड़के सत्यपाल मलिक, pm Modi की भी की तारीफ। दरअसल लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस से पहले रालोद के नेता जयंत चौधरी ने NDA के साथ जाने का फैसला ले लिया है। अब Akhilesh yadav और इंडिया गठबंधन का समर्थन करने वाले सत्यपाल मलिक इस फैसले से भड़क गए हैं। पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने इसे लेकर जयंत चौधरी पर हमला बोला है और कहा कि वो संघर्ष नहीं करना चाहते हैं और आराम की राजनीति के लिए भाजपा से हाथ मिला लिया है। उन्होंने कहा कि यदि जयंत चौधरी की जगह पर मैं होता तो संघर्ष का रास्ता चुनता। हालांकि इस बीच सत्यपाल मलिक ने पीएम nerendra modi की तारीफ भी की। उन्होंने कहा कि चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की मांग लंबे समय से हो रही थी, उसे पूरा करके मोदी जी ने बड़ा दिल दिखाया है। अगली बड़ी खबर, pm Modi ने की थी मात्र एक मीटिंग और बचा ली आठ भारतीयों की जान। दरअसल भारत को बड़ी कूटनीतिक जीत मिली है और आठ भारतीय कतर की जेल से बाहर आ गए हैं। इनमें से सात की वतन वापसी भी हो गई है। सभी इस राहत का श्रेय भारत सरकार और प्रधानमंत्री nerendra modi को दे रहे हैं। हालांकि ये कहानी इतनी छोटी नहीं, बेहद लंबी है। पहले गिरफ्तारी, फिर मौत की सजा और अब रिहाई के बीच भारतीय नौसेना के इन आठ पूर्व सैनिकों ने अठारह महीनों का मुश्किल दौर गुजारा है। आपको बता दें कि दुबई में आयोजित हुए कॉप अट्ठाईस शिखर सम्मेलन से इतर प्रधानमंत्री nerendra modi ने कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल थानी से मुलाकात की थी और इसके बाद सोमवार को आठ भारतीयों को रिहा कर दिया गया। अगली बड़ी खबर, यूपीआई का बड़ा दायरा, अब दो और देश करेंगे डिजिटल पेमेंट, pm Modi ने की शुरुआत। दरअसल श्रीलंका और मॉरिशस ने यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सेवाओं की शुरुआत की है। सोमवार को प्रधानमंत्री nerendra modi ने श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ की मौजूदगी में मोबाइल आधारित डिजिटल भुगतान सेवाओं का शुभारंभ किया है। इसके अलावा मॉरिशस में रुपे कार्ड भी लॉन्च किया गया है। अगली बड़ी खबर, यूपी में राहुल गांधी की यात्रा शुरू होते ही प्रियंका गांधी भी होंगी शामिल। पूर्वांचल से बुंदेलखंड पूरे रास्ते रहेंगी साथ। दरअसल Congress नेता राहुल गांधी की Bharat Jodo Nyay Yatra अगले हफ्ते यूपी में प्रवेश करेगी। यात्रा के यूपी में प्रवेश करते ही Congress की महासचिव और राहुल गांधी की बहन प्रियंका गांधी भी इस यात्रा में शामिल हो जाएंगी। राहुल गांधी की यात्रा पूर्वांचल के रास्ते यूपी में प्रवेश करेगी और बुंदेलखंड के रास्ते एमपी चली जाएगी। इस दौरान यूपी में पूरे रास्ते प्रियंका गांधी भी मौजूद रहेंगी। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। रोजाना की ताजा खबरों को जानने और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।